Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. मैं आज आप लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, ये आप जानते हैं सार संग्रह, ये सभी सब्जेक्ट को मिला करके होता है। पीडी के तहत इसको दिया जाता है, पीडी में दिया जाता है, और जो भी पीडी नहीं लेते हैं उनके लिए मैं ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि वो इसका अध्ययन कर सके। तो भारतीय इतिहास एवं संस्कृति, इसमें देखिएगा वैदिक साहित्य में सभा और समिति को किस देवता की दो पुत्रियां कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। यानी कि वैदिक साहित्य में सभा और सभापति प्रजापति की पुत्रियां, दो पुत्रियां कहा गया है। ये आईएएस में भी क्वेश्चन पूछा गया है। उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रमण। उसके बाद तीसरा नंबर में देखिएगा, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सा था? तो राइट आंसर हो जाएगा सिंधु। चौथा नंबर का सवाल देखिएगा, आध्यात्मिक ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कठोपनिषद में। यानी आध्यात्मिक ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में है? तो कठोपनिषद में है। उसके बाद देखिएगा पांच नंबर का सवाल है कि अध्वर्यु का अर्थ क्या होता है? इसका राइट आंसर होगा यज्ञ करने वाला पुरोहित को अध्वर्यु कहा जाता था। उसके बाद माध्यमिका और योगाचार का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महायान बौद्ध मत की दार्शनिक शाखा महायान बौद्ध मत से है। तीसरी बौद्ध संगति किस शहर में आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। उसके बाद देखिए आठ नंबर का सवाल है कि भूमि स्पर्श मुद्रा, भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्ध प्रतिमा संबंधित है, ये किससे संबंधित है? तो गुप्त काल से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल देखिए, सल्तनत वंश की विशालतम अस्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था किसने बनाई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने बनाई थी। उसके बाद देखिए सिक्कों पर तारीख लिखने की प्रथा किसने शुरू की थी? इसका राइट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। साथ ही साथ घोड़ा दागने की प्रथा भी अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की थी। अब हम लोग देखते हैं राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रश्न। ये देखिएगा, वे न तो स्वतंत्र भारत का सपना दे सके और न विचार ही, यह वक्तव्य कांग्रेस की किस विचारधारा से संबंधित थी? तो राइट आंसर होगा उदारवादी। कांग्रेस मंच से स्वराज शब्द का प्रयोग सबसे पहले यानी इसका उद्घोष कब हुआ था? 1906 के कोलकाता अधिवेशन में किसके द्वारा हुआ था? तो दादा भाई नौरोजी, जिसे grand old man of India के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी अभी बीपीएससी में पूछा गया था। तेरह नंबर का सवाल देखिएगा कि स्वतंत्रता हमारे जीवन का लक्ष्य है और हिंदू धर्म ही हमारे इस उद्देश्य की पूर्ति में सहायक होगा। यह कथन अरविंद घोष का है। अति महत्वपूर्ण, इसे याद जरूर रख लीजिएगा। होम रूल आंदोलन के प्रचार के लिए श्रीमती एनी बेसेंट के समाचार पत्र कौन से थे? राइट आंसर होगा न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ। ये होम रूल आंदोलन के प्रचार के लिए श्रीमती एनी बेसेंट ने इसका संपादन की थी। उसके बाद मैं तो एक भारतीय टमटम हूँ जिसका कार्य सोते हुए भारतीयों को जगाना है, यह कथन किसका है? तो राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट का है। यानी यह कथन किसका है? एनी बेसेंट का है दोस्तों। यानी देखिए कितना अच्छा कथन है, मैं तो एक भारतीय टमटम हूँ जिसका कार्य सोते हुए भारतीयों को जगाना है, यह कथन एनी बेसेंट का है। और उसके बाद देखिए अगला, मेरे लिए धर्म के बिना राजनीति एक मृत्यु जाल के समान है क्योंकि यह आत्मा को मार देती है, यह कथन महात्मा गांधी का है। ये भी आप जरूर याद रख लीजिएगा। मेरे लिए धर्म के बिना राजनीति एक मृत्यु जाल के समान है क्योंकि यह आत्मा को मार देती है, ये आप जरूर याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट देखिएगा, the story of the integration of Indian states किसने लिखा था? राइट आंसर होगा कृष्ण मेनन। उसके बाद 18 नंबर देखिए, किस विद्रोह को बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में उल्लेख करके प्रसिद्ध किया? राइट आंसर होगा सन्यासी विद्रोह। उसके बाद देखिएगा 19 नंबर उन्नीस सौ छियासी, छियालीस में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? ये खाद्य एवं कृषि विभाग था। उसके बाद देखिए 20 नंबर, किस अधिनियम के कारण रोष की लहर उभरी जिसके फलस्वरूप जालियांवाला बाग में ब्रिटिश द्वारा जनसंहार की घटना घटी? इसका राइट आंसर होगा दी रॉलेट एक्ट जो 1919 ईस्वी में आया था। उसके बाद देखिएगा अगला सवाल भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान से संबंधित है। यानी कि देखिएगा इसमें कि भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है, तो राइट आंसर होगा एकल नागरिकता प्रदान करता है। किस संविधान संशोधन में संविधान के प्रस्तावना में संशोधन किया गया था और एक ही बार, तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। उसके बाद देखिएगा भारत में राष्ट्रपति का चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर एकल संक्रमणीय मतदान द्वारा होता है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली तथा एकल संक्रमणीय मतदान का क्या तात्पर्य है, इसको हम लोग देख लेते हैं। सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत तथा संसद के निर्वाचित सदस्यों के मत आपस में बराबर हों, यह आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली कहलाता है। तथा एकल संक्रमणीय मत का तात्पर्य है कि मतदान वरीयता क्रम में दिया जाए, ये एकल संक्रमणीय मत कहलाता है। उसके बाद देखिए भारत में लोकसभा में पहला अविश्वास प्रस्ताव कब आया? उन्नीस ईस्वी में आया था। पहला अविश्वास प्रस्ताव जो है उन्नीस में नेहरू सरकार के खिलाफ लाया गया। इसके पक्ष में बासठ जबकि विपक्ष में तीन सौ सैंतालीस वोट पड़े थे। उसके बाद देखिए 25 नंबर का सवाल, भारतीय संघ की कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति है और उसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। राष्ट्रपति इस शक्ति का प्रयोग किसकी सहायता से करता है? राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल की सहायता से। राज्यसभा तथा लोकसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? राइट आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष करता है। उसके बाद संविधान के किस भाग को मैग्ना कार्टा कहा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा भाग तीन, जिसमें क्या है? तो मौलिक अधिकार है। उसके बाद देखिएगा भारतीय संविधान के संघ और राज्यों के बीच शक्ति विभाजन की विधि किस देश की संघ की प्रेरणा पर आधारित है? राइट आंसर हो जाएगा कनाडा, यानी संघात्मक व्यवस्था भी कनाडा से लिया गया है, वही चीज यहाँ पर है। अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? राइट आंसर होगा दो सौ तिरसठ। उसके बाद सरकारी उपक्रम समिति या वित्तीय समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं। इसमें लोकसभा एवं राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? यानी कि लोकसभा के 15 और राज्यसभा के 7 सदस्य होते हैं। उसके बाद भारत एवं विश्व का भूगोल से संबंधित क्वेश्चन देखिएगा। दूरसंचार के लिए वायुमंडल की किस परत का उपयोग होता है? राइट आंसर होगा आयन मंडल, जिसमें आयनों की प्रधानता पाई जाती है और ये ध्वनि तरंगों को अपने से गुजरने नहीं देती है। हमारे वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल कहते हैं। ये समुद्र तल से लगभग 10 किलोमीटर ऊपर तक फैली हुई है। ये अति महत्वपूर्ण इससे संबंधित क्वेश्चन इस बार बीपीएससी में भी था। हमारे वायुमंडल की ऊपरी सीमा कितनी है? तो दस हजार किलोमीटर तक फैला हुआ है, जिसे बाह्य मंडल या थर्मोस्फीयर थर्मोस्फीयर से ऊपर से लेकर दस हजार किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। किस देश में पंपास घास के मैदान स्थित है? तो अर्जेंटीना में पंपास घास का मैदान है। मैगिनोट रेखा किस देश के बीच स्थित है? तो फ्रांस और जर्मनी के बीच स्थित है। बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार, अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप से कौन सा चैनल अलग करता है? दस डिग्री चैनल अलग करता है। यह चैनल 150 किलोमीटर चौड़ा है। चलिए, अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है? दस डिग्री चैनल अलग करता है। उसके बाद देखिए, चूटक जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? लद्दाख संघ राज्य क्षेत्र के कारगिल जिले में चूटक जल विद्युत परियोजना है। उसके बाद ग्रैंड कैनियन जो एक घाटी का उदाहरण है एवं अपर्दन अपर्दन जन्य भूभाग है, ये कहाँ स्थित है? तो अमेरिका में स्थित है। उसके बाद सतलुज नदी किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है? राइट आंसर होगा शिपकिला दर्रा। उसके बाद भारत सरकार ने पहली राष्ट्रीय वन नीति कब जारी की थी? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में जारी की थी। उसके बाद पर्यावरण एवं जैव विविधता से संबंधित प्रश्न भी देख लीजिएगा। आई red list और थ्रेडेड स्पीसीज, जिसे आईयूसीएन रेड लिस्ट भी कहा जाता है, ये क्या है? तो पौधों, जानवरों की स्थिति और वन्य जीवों के विलुप्त होने का खतरा को वर्गीकृत करने के लिए सबसे प्रसिद्ध मूल्यांकन प्रणाली में से एक ये रेड लिस्ट है या रेड डाटा सूची है। IUCN red data of threatened species की स्थापना कब हुई थी? ये उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में हुई थी। रियो डी जेनेरियो ब्राजील में यूएनसीईडी उन्नीस सौ बिरानवे में किस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया था? राइट आंसर होगा एजेंडा 21। उसके बाद भारत में हिम तेंदुआ परियोजना कब आरंभ हुआ था? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये 2009 में। भारत में हाथी परियोजना उन्नीस सौ बिरानबे में, डॉल्फिन परियोजना उन्नीस सौ संतानबे में। ये तीनों निश्चित रूप से कहीं ना कहीं पूछा है, जैसे इस बार टाइगर प्रोजेक्ट पूछा बीपीएससी में। उसके बाद देखिए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है। इसका उद्देश्य क्या है? पर्यावरण पर मानव प्रभाव को संरक्षित और कम करना इसका मुख्य उद्देश्य है। लिविंग प्लानेट रिपोर्ट प्रकाशित करता है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। उसके बाद देखिएगा उनचास नंबर का सवाल है कि एक पारितंत्र में प्रत्येक प्रजाति की विशिष्ट कार्यात्मक भूमिका को क्या कहा जाता है? निकेत कहा जाता है दोस्तों। उसके बाद पारितंत्र के लिए निकेत शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? ग्रीनेल्स ने उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में किया था। यानी पारितंत्र के लिए निकेत शब्द का प्रयोग जो है प्रथम बार प्रयोग ग्रीनेल्स ने उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में किया था। अब देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ प्रश्न। यह है भारत की सरकार की आशा। भारत की सरकार की आशा यानी एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट योजना किस प्रमुख कार्यक्रम से संबंधित है? राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन से है। उसकी यानी आशा जिसको बोलते हैं। आत्मनिर्भरता किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? राइट आंसर होगा चौथी, जो एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर से इकतीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर तक चली थी। उसके बाद देखिए कुटीर ज्योति योजना का संबंध किससे है? ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत सुविधा उपलब्ध कराने से है। उसके बाद वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट किसका वार्षिक प्रकाशन है? अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक का। उसके बाद यदि रुपए की कीमत में कमी हो तो अर्थशास्त्र की भाषा में उसे क्या कहा जाएगा? मूल्य ह्रास कहा जाएगा। उसके बाद मानव विकास सूचकांक का आधार क्या है? स्वास्थ्य जीवन स्तर, ये इसका आधार है। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की मानव विकास रिपोर्ट की ताजा रिपोर्ट में ताजा रिपोर्ट की तर्ज पर भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट कब प्रकाशित किया गया था? अप्रैल 2002 में प्रकाशित किया गया था। उसके बाद देखिएगा सरकारी खर्च में वृद्धि के कारण निजी उपयोग या निवेश में होने वाली किसी भी कमी को क्या कहा जाता है? ह्रासकारी प्रभाव कहा जाता है। अल्पविकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण आय में असमानता है। हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा। उसके बाद सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी से कुछ सवाल देख लीजिए। ये देखिएगा, पीसा के ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर जाती है। बर्नौली प्रमेय आधारित है, तो बर्नौली प्रमेय किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प है। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो न्यूटन के तृतीय तृतीय गति नियम पर आधारित है, या रॉकेट के ये संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर भी काम करता है। किसी पिंड की गतिज और स्थितिज ऊर्जा उसकी यांत्रिक ऊर्जा के घटक होते हैं। ध्वनि निर्वात से यात्रा नहीं कर सकती। उसका निम्नतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? अल्कोहल थर्मामीटर से निम्नतम तापमान को भी मापा जा सकता है। उसके बाद किस राशि में परिमाण एवं दिशा दोनों निहित होती है? तो सदिश राशि में। एक थर्मल पावर स्टेशन में कोयले की किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? कोयले की रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। सत्रह नंबर का सवाल देखिएगा, किसी द्रव में डूबी हुई वस्तु पर ऊपर की ओर जो बल कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? उसे उत्प्लावक बल कहते हैं। उसके बाद देखिए, शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान से संबंधित है। परिवार सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला है, ये किसने कहा था? अरस्तु ने कहा था। राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा का कार्य क्या है? राष्ट्रीय एकता का विकास करना शिक्षा का कार्य है। गेस्टाल्टवादियों ने अधिगम का कौन सा सिद्धांत दिया है? अंतर्दृष्टि का सिद्धांत दिया है। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कब स्थापित हुआ था? अठारह सौ उनासी में जर्मनी में हुआ था। बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, ये वुडवर्थ ने कहा था। बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, यह किसका कथन है? तो वुडवर्थ का कथन है। उसके बाद किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति का विकास किसने किया था? फ्रोबेल नामक एक शिक्षाविद ने किया था। दोहराने की प्रवृत्ति किस अवस्था में आती है? शैशवावस्था में आती है। शिक्षा को मनुष्य और संपूर्ण समाज का निर्माण करना चाहिए, यह किसका कथन है? डॉक्टर राधा कृष्ण का है। उसके बाद बालकों के प्रयास की इच्छा जीवित जीवित रखिए, यह किसका कथन है? तो जेम्स कॉ का कथन है। उसके बाद देखिए, बुद्धि के इकाई सिद्धांत किसके प्रतिपादक कौन है? स्टर्न एवं जॉनसन, ये बुद्धि के इकाई सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। उसके बाद देखिएगा, संप्रेषण और संचार से संबंधित प्रश्न है। एनकोडिंग चैनल और डिकोडिंग किस सिद्धांत के बुनियादी घातक हैं? तो ये संचार सिद्धांत के। संचार प्रक्रिया में कौन सा चरण सबसे पहले आता है? तो कूट लेखन सबसे पहले आता है। वह कौन सा कौशल है जो अंतःक्रिया एवं संप्रेषण को सुगम बनाता है? राइट आंसर होगा सामाजिक कौशल। उसके बाद किसी समूह या संगठन में संप्रेषण के प्रमुख प्रकार क्या है? तो ये देखिएगा, सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करना, भावनाओं को संवेगात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करना, अभिप्रेरणा को बढ़ावा देना, निर्णय लेने को सहज बनाना, ये सभी के सभी हैं। उसका ज़्यादा व्यक्तिक होना किस प्रकार का संप्रेषण का माध्यम है? तो ज़्यादा व्यक्तिक होना ये नकारात्मक संप्रेषण का माध्यम है। जन प्रवाद संप्रेषण की विशेषता क्या है? समूह सदस्यों की सामाजिक आवश्यकताओं को संतुष्ट करने को उद्यत किसी भी दिशा में जाने की छूट, शामिल लोगों के स्वहितों को पूरा करने के लिए व्यापक रूप से प्रयुक्त, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रशासनिक व्यवहार के अंतर्गत निर्देशन जारी रखना किसका संप्रेषण है? अधोगामी संप्रेषण है। जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन उच्चतम, समूह निष्पादन उच्चतम होता है। ये समस्यान्मुख नेटवर्क में कालिक संप्रेषण का अध्ययन क्रोन, क्रोनेमिक्स के रूप में होता है। संचार की वह स्थिति में मनुष्य एकाकी खुद से बात करता है कहलाता है अंतर्वैयक्तिक संचार। तो आप देखिए खेलकूद से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आयरन शब्द का संबंध किससे है? गोल्फ से है। क्रिकेट के पिच की लंबाई बीस दशमलव एक दो मीटर होती है। क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद की परिधि बाईस दशमलव चार सेंटीमीटर से बाईस दशमलव नौ सेंटीमीटर होती है। क्रिकेट में बल्ले की अधिकतम अनुमत लंबाई अड़तीस इंच होती है। क्रिकेट में भूमि से स्टंप की ऊंचाई सत्ताईस इंच होती है। क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद का वजन एक सौ उनसठ दशमलव नौ ग्राम से एक सौ तिरसठ ग्राम तक होता है। फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? सात दशमलव तीन दो मीटर होती है। हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स होती है, सिक्स सिक्स मीटर होती है। और बैडमिंटन में नेट की जमीन से ऊंचाई वन पॉइंट फाइव नाइन मीटर होती है। लॉन टेनिस में प्रयुक्त गेंद का वजन छप्पन दशमलव सात ग्राम से अंठावन दशमलव पाँच ग्राम होता है। उसके बाद देखिए कृषि से संबंधित प्रश्न है, चना की फसल में किस रोग के आने की संभावना होती है? यानी विल्ट रोग के आने की संभावना अधिक होती है। गेहूं का काला टिक रोग यानी ब्लैक टिक डिजीज किसके कारण होता है? तो फफूंदी के कारण होता है। उसके बाद देखिएगा बोनी किस फसल की प्रजाति है? तो ये टमाटर की प्रजाति है। फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। और भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा प्रमुख फसलों में किसका है? तो ये अंगूर का किस्म है दोस्तों। हरी खाद वाली फसलों में किसमें नाइट्रोजन की बड़ी मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? यानी लोबिया यानी बोरा में। राज्य में कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो राइट आंसर केरल होगा। उसके बाद राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये त्रिची तमिलनाडु में है। कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है? कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझा जाता है? धान, मक्का और गेहूं। उसके बाद शक्तिमान एक और शक्तिमान दो अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं, एक ये मक्का का है दोस्तों। उसके बाद देखिए कंप्यूटर से संबंधित एक हजार चौबीस किलोवाट बरा, किलोबाइट बराबर होता है एक मेगाबाइट का।
एक्सेल स्प्रेडशीट की मूल इकाई जहां पर डाटा एंट्री की जाती है सेल कहलाती है। गूगल ने किस वेब ब्राउजर को विकसित किया है? तो राइट आंसर होगा क्रोम। विप्रो कंपनी के प्रमुख अजीम प्रेम जी। उसके बाद कंप्यूटर में फैलाने वाला, कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस कंप्यूटर प्रोग्राम है। उसके बाद स्पैम किस विषय से संबंधित है? कंप्यूटर से संबंधित है। बायडू पैकेट्स और कुकीज में कौन सा एक सर्च इंजन है? तो राइट आंसर होगा बायडू। उसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है तो प्रिंटर, स्कैनर, वेब कैम और माउस में कौन सा डिवाइस अनिवार्य है? तो वेब कैम अनिवार्य है। एचटीटीपी का पूरा नाम क्या है? Hyper text transfer protocol. उसके बाद कंप्यूटर की स्मृति का मापन किसके द्वारा किया जाता है? राइट आंसर होगा बिट्स। अब हम लोग देखते हैं विविध प्रश्न, यानी कि दे घूमर चकड़ी, गणगौर चंग कालबेलिया आदि किस राज्य के लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो राजस्थान का है। बाखो बखैन, सामा चकवा, विदेशिया, जटा जटीन, पनवड़िया आदि किस राज्य के लोकप्रिय लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो राइट आंसर होगा बिहार। आडा खाड़ा नाच, सेला भदोनी, मानच, फुलपति, गिरिडा आदि किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। ये जरूर नोट करके लिख लीजिएगा। बिहू नागा नृत्य, खेल गोपाल, नट पूजा, महारास, केनो, झुमरा, होब नाई आदि किस राज्य के लोक नृत्य है? तो राइट आंसर होगा असम। विष्णु के पांच अवतार को पांचवा अवतार को बावन अवतार के नाम से जाना जाता है। वारली चित्रकला किस प्रांत की प्रचलित चित्रकला है? महाराष्ट्र की है। पट्ट चित्रकला किस प्रांत की प्रचलित शैली है? राइट आंसर होगा ओडिशा। पहाड़ या पहाड़ी कला किस प्रांत की प्रचलित शैली है? राजस्थान इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद किस राज्य में प्रसिद्ध नव कलेवर त्यौहार मनाया जाता है? राइट आंसर होगा ओडिशा। उसके बाद गरिया पूजा, खारची उत्सव, नीरमहल उत्सव आदि किस प्रांत के त्यौहार हैं? राइट आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। तो इस प्रकार आज हम लोग सार संग्रह के तहत जो है 130 प्रश्न को यहाँ पर देख लिए। तो दोस्तों आपको प्रति मंथ जो है प्र, प्रति महीना जो है आपको इसी तरह सार संग्रह के तहत जो है ये आपको वीडियो दिया जाएगा। निश्चित रूप से देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ से सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।